हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुमन सिंह। स्वागत है Suman Kitchen में आपका। फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं काढ़ा की रेसिपी। काढ़ा एक ऐसा आयुर्वेदिक पेय पदार्थ है जिसे पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। ठंड के मौसम में या बदलते मौसम में अक्सर सर्दी जुकाम की शिकायतें बनी रहती है और ऐसे में सबसे बेस्ट घरेलू नुस्खा होता है काढ़ा पीना। काढ़ा बनाने के लिए इस्तेमाल में आने वाली अधिकतर सामग्री किचन में ही मिल जाती है। तो आइए हम किचन में मिल जाने वाली चीज़ों से बनाते हैं काढ़ा। फ्रेंड्स, ये काढ़ा इतने फ़ायदेमंद है कि आपको जितना भी तेज़ खांसी है, जुकाम है, गले में खराश है, बदन दर्द है, इस काढ़े को पीने से चार से पाँच दिन में आप ठीक हो जाएंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक इमनदास्ते में हमने पाँच से छः लौंग डाला है और सात से आठ काली मिर्च डाल रहे हैं और इसे कूट कर बिल्कुल बारीक पाउडर तैयार करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लौंग और काली मिर्च हमने इमनदास्ते के अंदर डाल लिया है और इसे कूटकर हम बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे, बारीक पाउडर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे तैयार हो चुका है। चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। यहाँ पे गैस ऑन करके हमने एक पतीली रख दिया है। पतीली के अंदर एक गिलास पानी डालना है हमें। पानी थोड़ा सा गुनगुना होने के बाद काली मिर्च और लौंग का कूटा हुआ पाउडर इसमें हम डाल देंगे। उसके बाद से दो तेज पत्ता हम इसके अंदर डालेंगे। उसके बाद से दो इंच का अदरक का टुकड़ा इसमें हम कद्दूकस कर देंगे। यहाँ पे आप अदरक कूट कर भी डाल सकते हैं या सोंठ का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, एक चम्मच। सोंठ वो होता है जो सूखा हुआ अदरक का पाउडर होता है। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है अदरक कद्दूकस करके। उसके बाद अब इसमें हम डालेंगे गुड़। फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से गुड़ ऐड करें। तो छोटा-छोटा दो टुकड़ा हमने गुड़ का डाला है। यहाँ पे हाफ टेबल स्पून अजवाइन, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर हमने लिया है, उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद एक बॉयल आने का वेट करेंगे हम। तो आप देख सकते हैं इसमें बॉयल आ चुका है। एक चम्मच की मदद से हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे इसे और गैस यहाँ पे लो कर देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें सात से आठ मिनट तक इसे पकाना है। यूँ कहिए कि इसे पकाते हुए एक गिलास को हमें हाफ गिलास कर देना है। जो हम काढ़ा बना रहे हैं एक गिलास का, उसे हाफ गिलास पकाते हुए करना है।
तो ये सात से आठ मिनट हो चुका है पकाते हुए, कलर भी आप देख सकते हैं बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम गैस बंद कर देंगे और काढ़े को छान लेंगे। फ्रेंड्स, ये काढ़ा इतने फ़ायदेमंद है कि मैं हर बदलते मौसम में अपने हस्बैंड के लिए ये यूज करती हूँ। बदलते मौसम में उन्हें अक्सर खांसी, जुकाम की शिकायत बनी रहती है और इसे देने के बाद वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। आप बच्चों को भी इसे दे सकते हैं, थोड़ा कम दीजिए उनको, दो से तीन चम्मच दीजिए और इसे सुबह शाम आप पी सकते हैं बनाकर। शाम को आप खाना खाने के बाद सोने के टाइम पिए, इसे पीकर सो जाइए। अब यहाँ पे हमने छान लिया है और काढ़े को अब इसमें एक चम्मच हनी डालकर हम मिला लेंगे। उसके बाद इसे गरम-गरम हमें पीना है, ठंडा बिल्कुल नहीं करना है। और आप यकीन मानिए इसे पी के सो जाइए रात को और सुबह उठेंगे तो आपको जुकाम खांसी में बिल्कुल फ़र्क दिखेगा। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। यदि आपके काम की लगी, फ़ायदे की लगी तो हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए।